ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ आप सभी को। मैं vishal nath। कल जो सिंघू बॉर्डर पे हुआ है सभी जानते हैं। मैं सच एक बात बोलना चाहूंगा कि निहंग सिंहों ने जो किया है ना, दिल में एक मरहम लगा है। जो एक आग लगी हुई थी ना, जो एक मन में आ रहा था ना कि ये खालसा पंथ जो है, जो पूरी दुनिया को एक जो है कहीं ना कहीं एक भ्रम फैल गया था कि ये खालसा पंथ अब वो खालसा पंथ नहीं रहा है, कोई चारा ही नहीं बचा था। जब श्री केसगढ़ साहब में एक टुंडा जा बंदा सर में नंगे सर गुरु घर के अंदर आकर थड़े साहब के ऊपर जूते लेकर चढ़ गया और एक हाथ से तलवार लहराते हुए चला गया, जो किया वो समय जो था ना, उस वक्त दिल हर एक के मेरे मन में यह था मैं वहां क्यों नहीं था। मेरे जैसे कितने भाइयों के मन में ऐसा आ रहा होगा कि हम वहां क्यों नहीं थे, उसका वो नारियल ही उड़ा देना चाहिए था। कौम को जिंदा कर दिया, मैं ये बोलूंगा कौम को जिंदा कर दिया निहंग सिंहों ने दोबारा से। अब जो आज एक बात जरूर बोलूंगा एक बंदे के लिए, डॉक्टर गुरिंदर सिंह रंगरेटा डॉक्टर साहब, आपको थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए। आपने पग डाली हुई है और पग डालने के बाद आप क्या आतंकवादी बोल रहे हो? इससे पहले तो आप जब देखो आप बुड़के मारते रहते थे कि जी ये है जी वो जी ऐसा है, इनके पीछे हल्दी निकल जाती है, वैसा हो जाता है, ऐसा हो जाता है। और यही काम कल किसी मजहबी सिंह ने किया होता तो आपने कहा था देखा मजहबी सिंहों ने लिया है। महाराज जी रंगरेटा साहब, बख्श दो ये जात पात, कब तक, कब तक ये जात पात को लेकर आप जो है नफरतें भरते रहोगे लोगों के मनों के अंदर, कब तक? आपके जितने वीडियो देखता हूं हर एक में नफरत। जट्टों के ऊपर गाने बनते हैं उसके ऊपर आपको ऐतराज है, लेकिन मजहबी सिंहों के ऊपर गाने बनते हैं आपको उस पर ऐतराज नहीं है। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि ऐसा क्या है कि जो दूसरे सिख डाल सकते हैं और मजहबी सिंह या और सिंह नहीं डाल सकते? गुरु महाराज ने कोई फर्क डाल किया है? मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, आपका बाणा कहाँ पे? आपने बाणा डाला था, आप सिंह सजे थे, मेरे को बड़ी खुशी हुई थी कि आप सिंह सजे थे, श्री साहब थी, अमृत शका था, और आज फिर मैंने आपके शरीर में बाणा ही नहीं देखा, कहां पर है आपका बाणा, कहां पे चला गया? और आज आप बोल रहे हैं कि मेरे को गुरु घर जाते हुए डर लगता है। हर उस बंदे को डर लगना चाहिए जो गुरु गोविंद साहब जी के वचनों की बेअदबी, ये भी वचनों की बेअदबी है, जो ये जात पात कर रहे हैं ना, ये भी बेअदबी है गुरु महाराज जी के।